नमस्कार, मेरे इस YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन है विद्यार्थियों। मैं हूं आपके साथ अजय कुमावत और आज के सेशन की शुरुआत general science के पार्ट के साथ करने वाला हूं। बार बार विद्यार्थियों के रिक्वेस्ट आ रही थी, छोटी क्लास के विद्यार्थियों की, छठी के विद्यार्थियों की, सातवीं आठवीं सभी विद्यार्थियों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर हमारे लिए भी वीडियो बनाइए। तो विद्यार्थियों, मैंने एक ऐसा कॉमन टॉपिक ढूंढा है कि general science के आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक करवाए जाएं ताकि आप घर वैसे ही बैठे हो तो उसका रिवीजन कर सको। तो विद्यार्थियों आइए बिना देरी के टॉपिक की शुरुआत करते हैं। ये जो वीडियो होगा वो general science का होगा और कक्षा छः से दस तक तो इम्पोर्टेंट है ही है, साथ ही साथ विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र छात्राओं के लिए भी वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो बिल्कुल भी मिस ना करें। अगर आप साइंस के बारे में थोड़े भी अच्छे भी परिचित नहीं है, आपको बेसिक बिल्कुल नहीं आता है, छोटी छोटी चीज़ें नहीं आती और आप बड़े बड़ी क्लास में हो, तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगा। सबसे पहले विद्यार्थियों, मैंने जो साइंस की सामान्य जानकारी होती है कि विज्ञान की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, विज्ञान की शाखाएं क्या होती है, उसका वीडियो पहले काफ़ी लंबे समय पहले मैंने प्रस्तुत कर दिया था। उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आप वहां से देख सकते हो कि विज्ञान की उत्पत्ति कहाँ से हुई और विज्ञान की शाखाएं क्या है। अब मैं यहाँ डिस्कस करूंगा कि पदार्थ क्या होता है, क्या पदार्थ के बारे में डिस्कस करूंगा कि पदार्थ क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले विद्यार्थियों, जैसे ही पदार्थ का नाम आए तो आपको नजर घुमानी इधर उधर है ना। आप अपने आसपास जो भी वस्तुएं देखते हो, पेन है, पेंसिल है, कुर्सी है, टेबल है, पलंग है, जो भी, ये सभी क्या है, पदार्थ। ये सभी क्या है, पदार्थ है। इसको पदार्थ क्यों कह सकते हैं? क्योंकि ये क्या करते हैं, स्थान घेरते हैं। क्या करते हैं, स्थान घेरते हैं। ठीक है, क्या क्या करते हैं, स्थान घेरते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, द्रव्यमान होता है। क्योंकि इसमें क्या होता है, द्रव्यमान होता है। तथा इसे हम पांच ज्ञानेंद्रियों पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, महसूस करते हैं। पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा महसूस किया जा सकता है। पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा क्या किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है। जैसे मान लो कि ये मेरे पास डस्टर है, क्या है, डस्टर है। तो अगर इसको मैं रखूंगा तो क्या होगा, ये डस्टर स्थान घेरेगा कि सर बिल्कुल डस्टर स्थान घेरेगा। अब डस्टर का भी द्रव्यमान है, यानी क्वेश्चन को तो लगभग भार है, तो डस्टर का भी द्रव्यमान होता है। और इसे मैं क्या कर रहा हूँ, महसूस कर पा रहा हूँ कि ये वास्तव में डस्टर है, ये बिल्कुल कठोर है। तो इसका मतलब प्रत्येक वस्तु जो क्या करती है, स्थान घेरती है। प्रत्येक वस्तु जो स्थान घेरती है, जिसका द्रव्यमान होता है एवं जिसे पांच ज्ञानेंद्रियों द्वारा महसूस किया जा सकता है, उसे क्या बोलते हैं, पदार्थ कहते हैं। कोई पूछे सर पांच ज्ञानेंद्रियां कौन कौन सी होती है, तो आंख, कान, नाक, जीभ और त्वचा। ठीक है, आंख के द्वारा अपन देख सकते हैं, कान के द्वारा सुन सकते हैं, नाक के द्वारा जो घ्राण की ज्ञानेंद्रियां पाई जाती है सुन सकते हैं, जीभ के द्वारा स्वाद का अनुभव कर सकते हैं, त्वचा के द्वारा भी हमारे कई प्रकार की संवेदनाएं होती है जो मस्तिष्क तक जाती है। तो इसका मतलब इन सभी की क्या है, भूमिका है। उम्मीद करता हूँ पदार्थ की परिभाषा अच्छी लगी होगी, बिल्कुल आपके समझ में आ गई होगी। अब देखिए आगे हमारा टॉपिक है कि पदार्थ की अवस्थाएं कितनी होती है। पदार्थ की अवस्थाएं कितनी होती है, तो sub state of substance, state of substance, state of substance यानी पदार्थ की अवस्थाएं। तो मुख्य रूप से पदार्थ की कितनी अवस्थाएं होती है, तीन होती है, लेकिन टोटल कितनी होती है, टोटल पांच होती है। यानी आजकल लगभग वैज्ञानिक पांच पदार्थ की अवस्थाओं पर विचार कर चुके हैं। तो तीन तो आपने पढ़ी है, ठोस, द्रव, गैस, और चौथी होती है प्लाज्मा, ये भी पदार्थ की अवस्था है। और एक होती है B E C, Bose Einstein condensate, जो प्रीवियस ईयर्स के नाइन्थ क्लास के आर बी सी सिलेबस में था। अब की बार न्यू सिलेबस से है या नहीं ये देखना पड़ेगा। ठीक है, तो विद्यार्थियों पदार्थ की मुख्य रूप से कितनी अवस्थाएं होती है, तीन होती है। पहली अवस्था के बारे में विचार कर रहा हूँ, ठोस। क्या है, ठोस। ठोस को इंग्लिश में कहते हैं सॉलिड। क्या बोलते हैं, सॉलिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सॉलिड बोलते हैं। तो ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं कि ठोस में आप नजर घुमाएंगे, सर लकड़ी ठोस है, पत्थर ठोस है, इसके अलावा कांच की सब ठोस है, गेंद क्या है, ठोस है। यानी ऐसी कई वस्तुएं जो अपन के आसपास है, ठोसों के उदाहरण के रूप में जान सकते हैं। तो ठोस के आकार के बारे में बात करते हैं सबसे पहले कि ठोस का आकार कैसा होता है और ठोस का आयतन कैसा होता है। तो ठोस का आकार एवं आयतन दोनों क्या होते हैं, निश्चित होते हैं। निश्चित का मतलब होता है फिक्स होते हैं। आकार का मतलब होता है कि वस्तु कैसी है। जैसे मान लो डस्टर बनाने वाले ने इसको क्या क्या निर्धारित आकार दिया है, इसका आकार क्या है, निश्चित है। अपन सामान्य अवस्था में इस पर जोर लगा के परिवर्तित नहीं कर सकते, मतलब नॉर्मल जोर लगा के इसकी आकृति को चेंजेस नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आयतन क्या है कि अब मान लो कि इसने जितनी जगह यहाँ पर घेरी है तो ये जगह घेर दी है, मतलब कोई फिक्स नहीं है, जगह घेर ली है, वो पूरा एरिया कवर कर लिया है, अब ये बदलेगा नहीं। तो इसका आकार और आयतन दोनों क्या है, निश्चित है। ठीक है, आकार और आयतन दोनों क्या होता है, निश्चित होता है, फिक्स होता है। फिर देखिए इसमें कणों की व्यवस्था, यानी इसके कण क्या होते हैं, ठोसों में कण अत्यधिक पास पास स्थित होते हैं। ठोसों में कण अत्यधिक पास पास स्थित होते हैं, अत्यधिक पास पास स्थित होते हैं। ये पॉइंट भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि ठोस का आकार और आयतन तो निश्चित होता ही है, साथ ही साथ ठोस में कण क्या होते हैं, अत्यधिक पास पास होते हैं। आप इस प्रकार से समझ सकते हो, ये जैसे कोई ठोस है और इसमें कण क्या है, कणों की व्यवस्था अत्यधिक क्या है, बहुत ही पास पास है। इसलिए क्या होता है, ठोस कठोर होता है। यानी ठोसों में जो अंतर आणविक आकर्षण बल है, कौन सा अंतर आणविक, यानी अणुओं के मध्य बल, जो अणुओं के मध्य बल लगता है उसका नाम है अंतराणविक। क्या है, अंतराण्विक आकर्षण बल, अंतराण्विक आकर्षण बल वो क्या होता है? प्रबल होता है। क्या होता है? प्रबल होता है। कोई पूछे साहब कि ठोस के कण अत्यधिक पास पास क्यों होते हैं, तो आपको बताना है कि ठोसों में अंतराण्विक आकर्षण बल क्या पाया जाता है? प्रबल पाया जाता है। इसी कारण ठोसों में कण क्या होते हैं? अत्यधिक पास पास होते हैं और सामान्य अवस्था में ठोसों को संपीड़ित नहीं किया जा सकता, मतलब इसको अपन दबा के चेंजेज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो सोडम ठोसों में संपीड़ितता भी क्या होती है? संपीड़ितता भी क्या होती है? बहुत ही कम होती है। ठोसों में संपीड़ितता भी क्या होती है? कम होती है। ठीक है, अब देखिए ठोसों के उदाहरण तो आपको मैंने पहले ही बता दिए थे। अब बात करते हैं द्रव की। अब बात करते हैं पदार्थ की जो सेकंड अवस्था है वो द्रव क्या होती है। बिल्कुल आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल की सदस्यता लें। द्रव को इंग्लिश में बोलते हैं विद्यार्थियों लिक्विड। क्या बोलते हैं विद्यार्थियों? लिक्विड बोलते हैं। अब आते हैं विद्यार्थियों द्रव के आकार के बारे में, यानी द्रव, द्रव में जैसे जल है, तेल है, ठीक है, एक जल का उदाहरण समझते हैं। तो द्रव का आकार क्या होता है? द्रव का आकार अनिश्चित होता है। क्या होता है? अनिश्चित होता है। द्रव का आकार अनिश्चित होता है। जैसे मान लो मैं एक गिलास को भर के अगर फर्श पे उड़ेल देता हूं तो क्या होता है? वो फिक्स थोड़ी है कि भाई वहां पर ही रहेगा, वो पानी तो फर्श पे बह के कितना भी दूर चला जा सकता है। इसका मतलब इसका आकार क्या है? कोई फिक्स नहीं है। आकार क्या है? अनिश्चित है। लेकिन लेकिन इसका आयतन क्या होता है? वॉल्यूम क्या होता है? निश्चित होता है, फिक्स होता है। वॉल्यूम क्या होता है? फिक्स होता है। तो लिक्विड का आकार है वो तो क्या है? अनिश्चित है, लेकिन आयतन क्या है? निश्चित है। कि सर क्यों? क्योंकि देखिए अगर मान लो ये मैंने इस टाइप का गिलास लिया, इसमें पानी डाला तो इस जैसा मान लो कि ये गिलास बना उसी टाइप से आकृति ग्रहण कर लेगा। अगर ये गिलास कुछ इस टाइप से है तो ये जैसा गिलास है अब इस पानी इसमें आ जाएगा। अगर मान लो कि मैंने घुमावदार एक पाइप ले लिया और इस पाइप के अंदर मान लो कि मैं पानी डालूंगा तो जैसा पाइप बना हुआ उस प्रकार से क्या होगा, इसमें पानी आ जाएगा। जैसा मटका है उस मटके के हिसाब से पानी आ जाएगा। मतलब आप जैसा आप पात्र लोगे, जैसा बर्तन लोगे, उस बर्तन के हिसाब से क्या करेगा, आकृति ग्रहण कर लेगा या आकृति घेर लेगा। इसलिए इसका आकार क्या होता है, सॉरी इसका आयतन क्या होता है, निश्चित होता है। ठीक है, अब देखिए इसमें कण होते हैं, इसमें कण थोड़े दूर दूर स्थित होते हैं, थोड़े दूर दूर स्थित होते हैं। ठोसों में तो कण क्या होता है, अत्यधिक पास पास होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, ठोसों की अपेक्षा थोड़े क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं। तो ठोसों में तो आपको जो चित्र बनाना हो चिपका भी बनाना है, यहाँ पर थोड़ा सा आप क्या कर सकते हो, गैप रख सकते हो, थोड़ा सा क्या रख सकते हो, गैप रख सकते हो। अब देखिए इसमें भी अंतराण्विक जो आकर्षण बल है वो अंतर आणविक आकर्षण बल है, अंतर आणविक यानी अणुओं के मध्य जो लगने वाला आकर्षण बल होता है वो अंतर आणविक आकर्षण बल होता है। तो अंतर आणविक आकर्षण, अंतर आणविक आकर्षण बल क्या होता है, ठोसों से थोड़ा कम होता है। ठोसों से क्या होता है, कम होता है, ठोसों से कम, लेकिन गैसों से क्या होता है, अधिक होता है। तो इसका मतलब इसमें अंतराणविक आकर्षण बल क्या होता है, ठोसों से कम होता है, इसका आकार अनिश्चित होता है, आयतन क्या होता है, निश्चित होता है, ठीक है। और इसके कण थोड़े क्या होते हैं, दूर दूर स्थित होते हैं, ठीक है। अब देखिए ठोसों में संपीड़ितता के साथ, संपीड़ितता मतलब फैलने की दर, ठोसों में संपीड़ितता कम होती है, ठीक है, गैस बहुत ज्यादा फैलती है। अपेक्षा करता है ठोसों की अपेक्षा क्या होती है, संपीड़ितता द्रव में क्या होती है, थोड़ी कम होती है, ठीक है, अधिक होती है। ठोसों में बिल्कुल नहीं होती है, द्रव में थोड़ी होती है, गैस में सबसे अधिक होती है। अब बात करते हैं पदार्थ की जो तीसरी अवस्था है, भौतिक अवस्था है, वो होती है गैस। तीसरी होती है गैस, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले गैस के आकार और आयतन के बारे में बात करते हैं। गैस के आकार और आयतन के बारे में बात करते हैं तो गैस का आकार और आयतन दोनों क्या होते हैं, अनिश्चित होते हैं। दोनों क्या होते हैं, अनिश्चित होते हैं, मतलब फिक्स नहीं होते हैं। दोनों अनिश्चित होते हैं, फिक्स नहीं होते हैं, फिक्स नहीं होते हैं, ठीक है। आकार के साथ गैस का कोई आकार फिक्स नहीं है, ठीक है। हमारे आसपास भी वायुमंडल में कई प्रकार की गैसें हैं, उसका आकार कोई फिक्स नहीं है। आयतन कि सर आयतन भी कोई फिक्स नहीं है, ये तो है नहीं कि मान लो मैं कह दूं किलो भर गैस दो, एक ठीक है घरेलू सिलेंडर में डाली जा रही हो, मैं आपको अभी बता रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अभी मैं कहता हूँ कि लोटा भर के आप क्या ले वायु ले, लेकिन वो लाना क्या है, संभव नहीं। क्या ले पाओगे, नहीं ला पाओगे, ठीक है। इसीलिए इसका आयतन क्या है, निश्चित नहीं है, अनिश्चित है। लेकिन ये पात्र के हिसाब से क्या करता है, आकृति ग्रहण करता है, पात्र के हिसाब से आकृति ग्रहण करता है। इसीलिए जैसे एल पी जी, एल पी जी, L P G कोई कहेगा सर एल पी जी गैस ही है ना, फिर आपके आकार अनिश्चित कैसे, पात्र के अनुसार आता है। बिल्कुल मैं ये कह रहा हूँ आयतन निश्चित नहीं होता, लेकिन पात्र के अनुसार आकृति ग्रहण कर लेता है। ये एल लिक्विफाइड पेट्रोलियम जो गैस है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस बोलते हैं, या फिर सी एन जी होता है, सी एन जी संपीड़ित प्राकृतिक गैस। संपीड़न का मतलब होता है इसको दबा करके स्टोरेज करके अंदर डाल दिया जाता है और ऊपर से पैकिंग कर दी जाती है ताकि क्या हो, गैस बाहर नहीं हो, ताकि क्या हो, गैस बाहर नहीं आए। तो ये इस गैस का आप उदाहरण लिख सकते हो, मतलब इसको संपीड़ित करके घरेलू गैस सिलेंडर वगैरह में डाला गया है, बाकी नहीं। सी एन जी कहाँ भरी जाती है, सी एन जी वाहनों में भरी जाती है। कहाँ भरी जाती है, वाहनों में भरी जाती है, ठीक है, वाहनों के टायरों में भरी जाती है, ठीक है। इसके अलावा एल पी जी का उपयोग घरेलू गैस सिलेंडर में करते हैं, घरेलू गैस सिलेंडर में भी करते हैं। इसके साथ भी विद्यार्थियों यहाँ पर गंध वाले पदार्थ मिलाए जाते हैं, इसलिए ताकि पता चल जाए कभी भी मान लो कि क्या हो, गैस लीकेज हो तो इसका पता चल जाता है। अब गैसों के उदाहरण एल पी जी सी एन जी हो गया। इसी प्रकार वायु क्या है, गैस है। ऑक्सीजन ओ टू क्या है, गैस है। सी ओ टू क्या है, गैस है। नाइट्रोजन क्या है, गैस है। ओ टू की वायुमंडल मात्रा इक्कीस परसेंट होती है और सी ओ टू की मात्रा जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट होती है। नाइट्रोजन की मात्रा अठहत्तर परसेंट होती है। ये भी तथ्य आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, पदार्थ की तीनों अवस्थाएं मेन मेन थी वो मैंने करवा दी है। चौथी अवस्था के बारे में बात करते हैं, प्लाज्मा क्या होता है, प्लाज्मा क्या होता है उसके बारे में अपन पूरी जानकारी प्राप्त करते हैं। पदार्थ की चौथी अवस्था, हालांकि छोटे क्लासों के सिलेबस में इतना कम आता है, लेकिन आपको बता देते हैं ये मेन अवस्था नहीं है, लेकिन प्लाज्मा एक पदार्थ की चौथी अवस्था है। वैज्ञानिक इसको लगभग अध्ययन में डाल रहे हैं, हालांकि ये तो किताबों में आ रहा, पांचवा जो बी ई से वो कम आ रहा है, ठीक है। प्लाज्मा क्या होता है? प्लाज्मा प्लाज्मा हमारे रक्त में प्लाज्मा हमारे रक्त में पाया जाने वाला चिपचिपा पदार्थ होता है। प्लाज्मा हमारे रक्त में पाया जाने वाला एक चिपचिपा पदार्थ होता है, जिसमें नब्बे परसेंट नब्बे से बारह परसेंट तो क्या पाया जाता है, जल पाया जाता है, और आठ से दस परसेंट क्या होता है, कई प्रकार के जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, कई प्रकार के जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, जो चिपचिपे पदार्थ होते हैं वो इसमें उपस्थित रहते हैं, इसमें उपस्थित रहते हैं। तो प्लाज्मा हमारे रक्त में पाया जाने वाला चिपचिपा पदार्थ है, जिसमें बारानवे परसेंट जल, अगर बारानवे लिखते हो तो आप आठ लिखोगे, नब्बे लिखते हो दस लिखोगे, यानी लगभग नब्बे से बारानवे परसेंट जल और आठ से दस परसेंट क्या पाया जाता है, कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। अब देखिए अभी हाल ही में क्या हो रहा था, बीच में corona वायरस के कारण प्लाज्मा का रूपांतरण किया जा रहा था। मतलब जिस व्यक्ति को पहले पहले corona हो चुका वो ठीक होके आया है, अब उसमें क्या है, प्लाज्मा में जो डब्ल्यू बी सी थी वो डब्ल्यू बी सी क्या हो चुकी है, परिपक्व हो चुकी है, मतलब उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ चुकी है, तो उसका प्लाज्मा लोगों को, दूसरे लोगों को देकर उनको बचाया जा रहा था, ठीक है। अब देखिए पदार्थ की पांचवी अवस्था के बारे में बात करते हैं, B E C. B E C इसका पूरा नाम है Bose Einstein condensate, Bose Einstein conden condensate, Bose Einstein condensate. वैज्ञानिक सत्येंद्रनाथ बोस और अल्बर्ट आइंस्टीन, जिसका आपने नाम सुना होगा, एक सूत्र दिया था E बराबर एम सी स्क्वायर, कहते हैं फिजिक्स पूरी इसके ऊपर टिकी हुई है। मतलब ऊर्जा, द्रव्यमान और प्रकाश के वेग का जो गुणनफल है वो क्या कहलाता है, भौतिक विज्ञान कहलाता है। क्या कहलाता है, भौतिक विज्ञान कहलाता है। लेकिन इन सूत्र का इस्तेमाल क्या हो गया, खराब हो गया, गलत हो गया। गलत होने से तात्पर्य कि इसका जो द्रव्यमान था, किसी पदार्थ का द्रव्यमान और प्रकाश के वेग का गुणा करवाया तो बहुत ज्यादा इसका मान आ गया। इसका उपयोग क्या हो गया, परमाणु बम में होने लग गया। कहाँ होने लग गया, परमाणु बम में होने लग गया। इसीलिए अल्बर्ट आइंस्टीन साहब को कभी भी किसी भी नोबेल पुरस्कार वगैरह से सम्मानित नहीं किया गया। बाकी अल्बर्ट आइंस्टीन जैसे वैज्ञानिक ना तो हमारे विज्ञान जगत में हुए हैं और आगे होंगे तो अच्छी बात है, लेकिन बहुत कम संभावना बन रही है कि अल्बर्ट आइंस्टीन एक ऐसे वैज्ञानिक थे जो एक ही समय में दो शब्दों को एक ही समय में लिख सकते थे। जैसे मान लो लिखना है राजस्थान और जयपुर, तो एक हाथ से राजस्थान लिखते थे, तब तक दूसरे हाथ से जयपुर भी लिख देते थे, मतलब दोनों हाथों को बराबर इस्तेमाल लेते थे। विद्यार्थियों, आप एक शब्द को एक दो हाथों से लिख सकते हो, लेकिन आप अलग अलग शब्द को नहीं लिख पाओगे, ठीक है।
तो बोस, सत्येंद्रनाथ बोस और अल्बर्ट आइंस्टीन ने मिलकर पदार्थ की जो पांच अवस्था है इसके ऊपर बारे में विचार किया कि सामान्य वायु के घनत्व के सामान्य वायु के घनत्व के सामान्य वायु के घनत्व के लगभग दो लाखवें भाग में ठंडा करने पर, किसी गैसों को ठंडा करने पर क्या किया, बोस आइंस्टीन बी ई सी को प्राप्त किया। सामान्य वायु के घनत्व के लगभग दो लाख भाग पर किसी गैसों को ठंडा करने पर ही बी ई सी तैयार किया गया। तो विद्यार्थियों, आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। मैं वीडियो को यहीं विराम देता हूं। अगर ऐसे ही मान लो कि आप बेसिक कंसेप्ट वाले वीडियो चाहते हैं कि छह छोटे छोटे वीडियो डालते रहे ताकि हम छोटी क्लास के बच्चे भी इन चीज़ को पढ़ सकें, भूले नहीं जो आपने मान लो क्लासों में पढ़ाया है और आपके लिए उपयोगी भी है, कॉमन टॉपिक भी है, लगभग इस सिलेबस में आते ही रहते हैं। तो बिल्कुल हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम ऐसे वीडियो समय मिलने पर जरूर अपलोड करते रहेंगे और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करते रहिए। आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट करें तो कृपया चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, क्योंकि आपका एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ही हमें मोटिवेशन देता है। इसी आशा के साथ जय हिंद, जय वंदे मातरम।